मुवी स्टार्ड होती है और यहाँ वर हम किसी लड़के की आवाज सुनाई देती है वो गहता है कि तुम सबसे जादा जिन्दा तब होते हैं जब तुम्हें एक टीनेजर होते हो तुम्हारा दिमाग एक केमिकल्स का फ्लश बन जाता है जो बड़े अच्छे दरीके से तु में कुछ भी इंट्रस्टिंग नहीं हुआ इसके बाद हम उसकी कई वादे सुनते हैं उसकी हम स्कूल लाइफ देखते हैं वो फिर अपने रूम में कुछ टाइप कर रहा था उसे अपने स्कूल में निउस्पेपर का एडिटर इंचीप बना था इसके बाद अगली दिन इसी के लिए इंटर्व्यू के लिए उसे बुला गया था वहाँ जाके वेट कर रहा था से वहाँ पर एक लड़की देखती है जो एक बुक पढ़ रही थी इस बुक में बोईट ही लिक्यूई थी जैसे वह एक दुसरे को नोटिस करते हैं तब दोनों को अंदर बुलाय चाहती और फिर वहाँ से चली गए उसके बीचे बीचे वह लड़का भी आता है उसे बुछता है कि तुमने ना क्यों का लड़की कहती कि तुम्हें क्या मुझे जो अच्छा लगता है मैं वही करूंगे उस लड़की के साथ बात करने में जरा बीजी हो गया और इसी वज full है तुम्हें रीड करने चाहिए इसके बाद ग्रेश के घर करना पसंद नहीं है अकर तुम्हारे पास driving लाइसनस है तौटिह लगता कि तुम्हारे पास कार क्यँँ नहीं है लड़के ने कहा Chong प्र नहीं थी इसके बाद फिर वही पर कार सोड़ कर चली जाती है सेंड़ी के पैरेंस भी इस सब सुन लेते हैं सिस्टर भी गह रही थी कि हैंड़ी आज एक लड़की के साथ घर पर आया था पैरेंस ने पूछा कि आज तुम्हारे इंटर्व्यू में क्या हुआ तो हैंड़ी क नहीं देङरा देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद ग्रेस ने उससे जो भूख दी थी यह वो पढ़ने लगता है इसमें प्रोफुजल के वारे में बहुत सारी ब्यूटिफुल सी शाइरी लिखी थी इसमें लिखा था कि मैं तुमसे ऐसा प्यार नहीं करत और लास्ट इशू जून में होगा निउस्पेपर के लिए अलग-अलग टॉपिक्स का नाम ढून रहे थे लास्ट इशू में क्या इडाइस होने चाहिए इसके बारे में वो डिसकस करते हैं इसके बाद वो ग्रेस को इंट्रिस करता है क्यों पास की स्कूल में यहाँ पर आ हो गया था वो गयती कि जब भी मैं उसे देखती हूं तो मेरे आसपास मूजिक चलने लगता है तब इस सब के बीच में हैंडी ग्रेस को देखता है हैंडी अपने दोस्त और अपनी बस को चोड़कर उसके पास आ जाता है उसने ग्रेस चेका कि मैंने तुम्हारी बुक बाहर देखता है तो ग्रेस की गाड़ी लेने के लिए शायद उसके मॉम डैड आयो हुए थे इसके बाद रात में भी उस सो नहीं पाता है ग्रेस से साथ बात करने के लिए उसे मैसेज करने की कुशिश करता है ग्रेस से बात करने के लिए उसे मैसेज करना चाता था पर न इसके बाद फिर से वही हुआ कि ग्रेस की कार लेने के लिए कोई आया हुआ था इसके बाद फिर वो दोनों मिलकर एक अंदरे से जंगल में जाते हैं वहाँ पर एक पुरानी फैक्टरी थी यहाँ पर एक ओल्ड कॉटन मील हुआ करती थी वो 1988 में बन बढ़ चुके थी और ऐसे ही पड़ी हुई है वो दोनों फिर अंदर जाते हैं नीची उत्रे तो वहाँ पर एक छोटा सा तलाव जैसा बना हुआ था वहाँ पर मशलिया भी थी यह ब्रेड फिर वो मशलियों को खिलाते हैं ग्रेस ने हरी का हाथ पकड़ा और उ उपर देखती है और कहती है कि जब भी मैं उपर देखती हूं तो मुझे लगता है कि लोग सिर्फ मरे हुए तारों की अस्तिया है हम एक एक कलिक्शन से बने हुए हम धोड़ी दर एक दुसरे के बास आते हैं और फिर पिछड़ जाते हैं एंड्री से बुचता है कि क्या तुम शूर हो कि तुम अपनी निउस्पेपर के लिए नहीं लिखना चाहती है फिर पानी से बाहर आती है और उसे कुछ दिखाती है वो बुच्छता है कि क्या यह लाटिन में लिखा हुआ है ग्रेस ने अपने घर पर आया तो उसने एक वेस को तोड़ दिया इसके बाद तुटे हुए वेस को फिर से पेंट कहता है इसे फिर से जोड़कर वो आर्ट बनाता है इसे बहुत सारे वेस उसके घरवर पड़े हुए थे उसकी सिस्टर को उसके बहुत लगती लगती थी इसके बाद नेक्स जे हैंडरी की सब लोगों के साथ मिलकर निउस्पेपर की तीम की ऊपर एक मिटिंग चल रही थी प्रोफेसर ग्रेस को भी एक आइड़ा के लिए पूछते हैं तो ग्रेस कहती है कि मुझे कोई आइड़ा नहीं है वो फिर वहाँ से चली इसके बाद हम हैंडरी को फाइनली उसके स्कूल बस में देखते हैं अपने फ्रेंड के साथ बात कर रहा था हैंडरी के फ्रेंड ने उसे एडवाइस की अगर तुम पूरी दरीकी से जाना चाहते हो तो उसका पीछा करना हैंडरी एडवाइस ले भी लेता हैंडरी पहले तो इस बात के लिए मना करता है पर फिर वह एक्च्छल में उसके स्टॉक करने लग गया था वो देखता है कि ग्रेश का मोर ख्राब था वो एक लेक के बास एक कबर के पास आ जाती है उसमें डॉंपनी सेहर का नाम लिखा हुआ था ग्रेश के जाने के बाद हेंडरी वही पर उस लड़के का नाब सेर्च आफिक चलेता कि डॉपनी स्पर्ट्स अच्छा था बूरे अचिए उसकी पार्टनर यहां जो थी उसे सिर्फ एक चोटी सी इंजूरि हुई थी जब उस लटके के इंस्टाग्राम पर ग्रेस का बाएठीक्षरे इसके बाद नेक्स फटे एडिकल को वीर सा कर रही है यह देखकर ग्रेस के वाज जाने के लिए अपने पैरन से जूट बोलकर वो पर्मिशन लेता है वो कहता है कि मैं अपने फ्रेंड के पास जा रहा हूँ उसके फादर उसे कहता है कि तुम्हें जूट बोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है इस बाद पर पर आता है और सोने की कोशिश करता है उसने ग्रेस को मैसेज किया पुछता है कि क्या तुम ठीक हो आज तुम्हारा मूर ज़रा खराब था घ्रेस कहते कि मैं ठीक हूं और कल मैं दुम्हारे साथ लाबरेरी में मिलना चाहते हो जिस पर के लिए मेरे पास कुछ आईडिया दे देती है इन सब चीजों में कुछ बाते सेम है यह वोग यंग लोग जो सुसाइड कर लेते उस पर बेस्ट है हें उससे पूछता है क्या पूरी रात तुम इनी सब चीजों पर सोच रही थी ग्रेस उससे कहती है कि जब बड़े-बड़े व्राइटरस टीनेजर के बार सुसाइडल हो ग्रेस उससे कहती कि कभी-कभी हमें लगता है कि दुनिया से गायब हो जाए ऐस टीनेजर होना उसे जेल की तरह लगता है दुनिया हमेशा तुम्हें अपनी फिलिंग्स एक्स्प्रेस करने के लिए कहती है और जब तुम्हें दबा देती है सारे एडल्स प पर में बात करनी चाहिए रेस फिर हेंडरी को ही पूछ लेती है हेंडरी कहता है कि माइक जॉनसन नाम का मेरा एक फ्रेंड था उसने सुसाइड कर ली थी उससे मैंने एक एडल मैगजीन बोरो की थी जब उसकी टेथ हो गई तो मुझे लगने लगया मेरे ड्रॉर में रख परसन की डेथ हो गई थी बहुत अच्छा लिखती थी वैसी वजह से मुझे उसके वारे में लिखने के लिए कहा गया था पर वो लिख नहीं पाई थी अब उसने लिखना छोड़ दिया है इसके बाद वो दोनों बहुत सारी बाते कहते हैं हैंडरी से बुछता है कि मेरे फ्रेंड की बड़े पार्टी है क्या तुम मेरे साथ आओगी इस बात के लिए मानके फिर उससे बुछती है क्या तुम मुझे अपने घर पर नहीं बुलाओ कि इसके बाद वो हेंडरी की घर पर आ जाते हैंडरी ग्रेस को सबसे मिलवाता है और इसके बाद उसके रूम मे यही ऑन करती हूँ ग्रेस इस बात से अपसेट हो गए और उसे छोड़ कर वहाँ से भागने लगए ग्रेस कहती कि सौंग सिर्फ मेरा और डॉम का है इसे बाद हेंडरी सिच्वेशन को सैलवेश करने की कोशिश कहता है तो ग्रेस उसे घर चोड़ने की बात करता है उसका पीछा नहीं छोड़ रहा था तो ग्रेस उस पर गुस्सा हो जाती है वह से कहती है कि मैं तुम्हारी कोई भी वेज नहीं हो जो तुम मुझे फिक्स कर सको स्कूल में भी वह बहुत ही अपसेट था आज अपने फ्रेंड के पार्टी में बहुत मजा आएगा वहाँ पर उसे कॉल करता है ग्रेस से कुछ भी रिस्पॉंस नहीं आता तो उसे एक वोइसमेल छोड़ देता है रात को भी हिन्री सो नहीं पा रहा था तो ग्रेस उसे मैसेज करती है कहती कि बहुत टाइम हो गया कि किसी ने मुझे वोइसमेल वेजा उसे फिर अफ्टरनून में घर क के बाहर वेट करता है आज ग्रेस खुद गाड़ी चला कर उसे पिक अप करने के लिए थी इसके बाद वो डॉम के ग्रेव को विजिट करने के लिए वो कहती कि मैं और डॉम हमेशा यहाँ पर आय करते थे इसके बाद अपने गले से एक चेन निकाल दिये उसमें वही में आगे बढ़ना चालते हो इसके बाद तो दोनों किस करते हैं उन दोनों की रिलेशनशिप की अब एक अच्छी शुरुआत हुई थी इसके बाद दोनों ग्रेस के घर पर जाते हैं घर के अंदर एक लड़ाई चल रही थी एक लेड़ी घर के वहार आई और अपनी हो जाती है कि तुम्हें इन सब चीजों में पढ़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है इसके बाद हेंडरी गुस्ता हो जाता है और वो घर जला गया अगली दिन ग्रेस स्कुल में नहीं आई थी हैंडरी के प्रोफिसर उससे पूछ तेक तुम्हारी लैब पार्टनर कहा पर हेंडरी को पता नहीं था उसके पास बेटी लड़कियों से कहती है कि आज उसके एक्सिडेंट की अनिवर्सरी है उसकी स्कुल में सब लोग उसके बॉइफ्रेंड के लिए कैंडल जला रहे थे इसके बाद हेंडरी उसे ढूंटा नूंटा उसके घर पर पहुश गया जैसे मैं उस्सें मिलने के लाया है रूम में उपार जाता है रूम को रूम है यहां अपनी मदर से चुटकारा पाने के लिए आया करती है वासकल बहुत जाता रिंग कर रही थी इसके बाद ग्रेस और हेंडरी की बीच में लड़ाए हो जाती है क्योंकि अब भी डॉम को पनी जिन्दगी से जाने नहीं दे रही थी वो हमेशा उसी के बारे में सोचती रहती थी इस बात से हैंडरी गुस्ता हो गया अगरेस ने उसे जो बुक दी थी इसे ओफार देता है घर आने के बाद भी वह बहुत ही अपसेट था उसके पैरेंट्स से कहते हैं कि तुम क्या कर रहे हो कि हम समझ सकते हैं उन पर भी गुस्ता हो क्या कहता है कि आप लोग मेरी फिलींस कभी समझ नहीं पाऊंगे इसके बाद उसकी सिस्टर उसे समझाने के लिए आती हैं जो तुम प्यार विगरा सब कुछ फिल कर रहे हो इसे वह तुमारे ब्रेन ने तुमारे साथ लिए यह सब तुमारे ब्रेन के केमिकल्स की वज़े से हो रहा है तुम्हें भी आगे बढ़ना चाहिए इसके बाद हेंड़ी अपनी स्कूल में कैंटिंग में अपने फ्रेंड के साथ था वो अपने काम पर फोकस कर रहा था तभी उसे डॉम के फादर का मैसेज आता है कि पूरे दिन से मिसिंग है अपना फोन भी नहीं उठा रहे हैं फिर भागतावा फैक्टरी के पास पहुच जाता है जोर जोर से पानी के पास जाकर रही थी पूरी दरीगे से टूटी हुई थी हैंडि को डॉम समझ कर रोने लग जाती है केती कि सब मेरी गलती है जिस दिन उनका एक्सिडन्ट हुआ था तो कार में उसे टिकल कर रही थी डॉम ने उसे मना किया था पर फिर भी वो कंटिन्यू कर रही थी और इसी वज़े से सहारा देकर शान करवाता है फिर डॉम की सारी फोटो वही पर पानी में छोड़ देती हैं अगली सुबा है अपना काम कर पर फिर भी हैन्री ग्रेस से प्यार करता था पर उसने मुओ अन होना सीख लिया था स्कूल में उग्रेस को देखता है पर अपना रास्ता बदल लेता है अपने निउस्वेपर पर उसने अच्छे से काम किया था और ओर लॉंच होता है अवसके हाइज स्कूल खतम हो गई एक दिन स्कूल कहता होने के बाद दोनों फिर से मिलते ग्रेज में इसके जैसे लाइफ चल रही थी वैसे उसने जीना सीख लिया था वो दोनों एक दूसरे से पहार तो करते थे पर ये टाइम सही नहीं था शायद आगे चलकर वे एक दूसरे से फिर्शे मिलेंगे अगर आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट ज़रू करतीजेगा यह आप सारी मुविज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करतीजेगा और बेल